पूर्वी और पश्रमी यूपी को जोड़ेगा एक्स्प्रेस वे लखनाओ के चार्ब सराय गाउं से शुरूख होगा मुख्यमंद्री यूग्या दितनाथ नियूपी में सत्ता सम्हाले के बाद पुर्वांचल में विकास को रफ्ताद देने के लिए लखनों से आजम गड़ होते हुए गाजिपूर तक सिक्स लेन के पुर्वांचल एक्स्प्रेस वे का निर्मान शुरू करवाया था इस एक्सप्रेस वे की लंबाई 340 किलो मीटर है और इसे भविश्य में 8 लेन का किया जा सकता है समाजवादी पार्टी के मुख्या और यूपी के पूर्वांचल एक्सप्रेस वे के उद्खाटन प्रप्रधान मंतरी नरीन बूदी और सीम यूकी आधितिनात पर तंचुकसा है अखलेश यादव ने कहा कि पूर्वांचल एक्सप्रेस वे आगरा लखनो एक्सप्रेस वे से अच्छा नहीं है आगरा लखनो एक्सप्रेस वे में गाड़ी पर चाय का कब भी रख दे तो भी नहीं गिरता लेकि पूर्वांचल एक्सप्रेस वे में कमर दर्द होने लग करके महरौली में चुनावी रहली को संबोधित करते हुए कहीं तो ऐसे में 16 नवंबर को प्रधान वंती नरेंद मोदी पुर्वांचल एक्सपेस वे का उद्खातन करेंगे भारती चुनता पार्टी की आज राष्ट्रे कारकार्णी की बैठक हुई बैठक में 2022 में खुने वाले चुनाव को लेकर चर्चा हुई और इस बैठक में यूपी पंजाब गोवा मानिपूर और उत्राखन के चुनाव को लेकर भी प्रेजेंटेशन की गई तो ऐसे में आज ये बीजेपी की बड़ी बैठक की गई दिल्ली में और ऐसे में आपको बता दें पांच राज्यो में हुने वाले चुनाव पर चर्चा भी की गई उत्तर प्रदेश में अगले साल चुनाव होनी जा रहे हैं और बहुत ही कम समय चुनाव में बचा है इसलिए विदानसेवा चुनाव को लेकर इस बैठक में चर्चा की गई